हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज अपन लेकर आए हैं राजस्थान BSTC Hindi के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो आपके एग्जाम में हिंदी में 30 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वो सेम के सेम मॉडल पेपर अपन लेकर आए हैं। आज सोल्व करेंगे हिंदी के 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो आपके BSTC exam में आने के पूरे चांस है। ठीक है दोस्तों, ये आपको क्वेश्चन BSTC exam में देखने को मिलेंगे। तो चलते हैं आज का बिना टाइम खराब किए। हाँ, एक महत्वपूर्ण सूचना, अभी तक हमारे BSTC online test series आपने ज्वाइन नहीं की है तो जल्दी से ज्वाइन कर लें और अपनी तैयारी को परखें, क्योंकि दोस्तों कंपटीशन दौर के अंदर अपना मूल्यांकन करना बेहद ही ज़रूरी होता है। ठीक है दोस्तों, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और उसको ज्वाइन कर लें। ठीक है, तो चलते हैं आज के बिना टाइम कराए फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन है, पक्षी का पर्यायवाची शब्द निम्न में से किस में है? आपको बताना है पक्षी का पर्यायवाची शब्द कौन सा है। भूधर, ऑप्शन बी है मीन, वृद्ध या विहंग। इसमें आपको राइट आंसर बताना है कि पक्षी का पर्यायवाची शब्द कौन सा होने वाला है। तो पक्षी का पर्यायवाची शब्द क्या होगा, आप सभी को बताया विहंग। विहंग पक्षी का पर्यायवाची शब्द होता है, जैसे कि विहंग हो गया, खग हो गया, ये से पक्षी के पर्यायवाची होते हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है पक्षी के पर्यायवाची, आपको याद करके जाना है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, खगेश का पर्यायवाची शब्द निम्न में से है। आपको बताना है खगेश का पर्यायवाची शब्द कौन सा है। Option A Vasudev, option B वाक, या ऑप्शन सी है वेंते, ऑप्शन डी है विधु। इसमें आपको राइट आंसर बताना है कि इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आप कमेंट के सेक्शन के अंदर जरूर बताते रहो कि आपके हिसाब से कौन सा आंसर राइट हो रहा है। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, तृष्णा के विपरीतार्थक शब्द का चयन करना आपको। तृष्णा शब्द है, इसका विपरीतार्थक यानी विलोम बताना आपको। तृष्णा, वितृष्णा, तृप्ति या लोभ। इसमें आपको राइट आंसर बताना है, इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी वितृष्णा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से निंदा का विलोम क्या होगा। आपको बताना है कि निंदा का विलोम क्या होने वाला है। क्या स्तुति या निंद्य या सलाह्य या निरुद्ध। इसमें आपको राइट आंसर बताना है, इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है। तो इसका राइट आंसर बताना कमेंट के अंदर, इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, स्तुत्य का विलोम शब्द बताओ। स्तुत्य का विलोम शब्द बताना है आपको, इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है। क्या हास होता है या हास है या हानि। इसमें आपको राइट आंसर बताना है, इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा क्रम ठीक नहीं है। आपको बताना है जो चार विकल्प दिए गए उनमें से कौन सा क्रम है वो सही से नहीं है। ऑप्शन ए क्या कह रहा है, प्रमाण सबूत परिणाम यानी मात्रा, प्रसाद का अर्थ होता है भेंट या प्रसाद का अर्थ होता है नींव। ऑप्शन सी है लक्ष्य लाख या लक्ष्य यानी उद्देश्य। ऑप्शन डी है गज हाथी, गज का अर्थ माप। इसमें आपको बताना है कि कौन सा विकल्प है जो सही शब्द दिए गए हैं। इसमें राइट आंसर कौन सा होने वाला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, B right हो जाएगा। प्रसाद का अर्थ होता है भेंट और प्रसाद का अर्थ होता है नींव। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस क्रमांक में सूत सूत शब्द का युग्म सही अर्थ है? आपको बताना है दो सूत और सूत दो शब्द लिखे गए हैं, इसमें कौन सा युग्म का अर्थ है वो सही है? सारथी पुत्र, ऑप्शन बी है सारथी धागा, ऑप्शन सी है धागा घोड़ा, ऑप्शन डी है पुत्र सुई। इसमें आपको राइट आंसर बताना है, इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी सारथी पुत्र। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, शायद पिताजी आ जाएं किस प्रकार का वाक्य है? आपको बताना है कि शायद पिताजी आ जाएं इसमें किस प्रकार का वाक्य है? आज्ञार्थक, संदेहार्थक या इच्छार्थक या संकेतवाचक। इसमें आपको राइट आंसर बताना है, इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है। कमेंट करते रहो दोस्तों, साथ साथ में आपके राइट आंसर बताते रहोगे आपका राइट आंसर कौन सा होने वाला है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी संदेहात्मक। इसमें उसको संदेह हो रहा है कि शायद पिताजी आ जाएं, कोई कंफर्म नहीं है कि पिताजी आ ही जाएंगे, तो इसमें आपको संदेहात्मक वाक्य है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रचना के आधार पर मिश्र वाक्य कितने प्रकार के आश्रित उपवाक्य होते हैं? आपको बताना है कि रचना के आधार पर मिश्र वाक्य कितने प्रकार के आश्रित वाक्य होते हैं, उसके उपवाक्य होते हैं। इसमें आपको राइट आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ऑप्शन ए है दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी चार, ऑप्शन डी है पाँच। इसमें आपको राइट आंसर बताना है, इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जो आश्रित उपवाक्य होते हैं वो कितने होते हैं? तीन होते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। किस क्रमांक में सभी शब्द शुद्ध है? आपको बताना है ऐसा कौन सा क्रमांक है जिसमें सभी शब्द है वो दिए गए हैं, वो सभी शुद्ध है। आगे इसमें कौन कौन से हैं? तो इसमें क्या सन्मुख तदुपरांत या संप्रूति संस्कृत तदुपरांत या सम्मुख माननीय यानी निप्रादवी। इसमें आपको बताना है कि राइट आंसर कौन सा होने वाला है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन को। किस क्रमांक का शब्द शुद्ध है? इसमें आपको फिर बताना है शब्द शुद्धि का एक क्वेश्चन है, इसमें आपको बताना है कौन सा शब्द है वो शुद्ध है। ऑप्शन ए क्या उज्जवल किस प्रकार लिख सकते हैं, या ऑप्शन बी उज्जवल इस प्रकार से, ऑप्शन सी इस प्रकार से, या ऑप्शन डी इस प्रकार से। आपको बताना है कि उज्जवल शब्द है उसको हम किस प्रकार से लिख के जाएं, तो इसमें आपको शब्द शुद्धि का ध्यान रखते हुए लिखना है। तो इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। हमेशा ध्यान रखना उज्जवल के अंदर जो जय होता है वो दोनों ही आधे जय होते हैं, यानी पूरे नहीं होते हैं शब्द के अंदर। तो ऑप्शन सी इसका राइट होने वाला है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में इसमें कौन सा अशुद्ध वाक्य है? आपको बताना है अशुद्ध वाक्य कौन सा है। कोयल आम की डाली पर कूक रही है, ऑप्शन बी है इस कमरे की छत बहुत ऊंची है, ऑप्शन सी है मानव विधाता का श्रेष्ठ रचना है। ऑप्शन डी है व्यायाम स्वास्थ्य के लिए उपयोगी है। इसमें आपको राइट आंसर बताना है कि राइट आंसर कौन सा होने वाला है। तो इसका आपको राइट आंसर बताना है, इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है? ऑप्शन नंबर बी, इस कमरे की छत बहुत ऊंची है, यानी ये एक सही वाक्य है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस विकल्प का वाक्य शुद्ध है। इसमें आपको राइट आंसर बताना है कि इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है। इसका मुझे भारी दुख हुआ। ऑप्शन बी है व्याकरण में बहुत मुद्दे चिंतनीय हैं। ऑप्शन सी है आकाश में दीर्घाय बादल छा रहे हैं। ऑप्शन नंबर डी है कोयल का कूकना मन को अच्छा लगता है। इसमें आपको राइट आंसर बताना है, इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कोयल का कूकना मन को अच्छा लगता है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आंधी आवे बेट गवावे लोकोक्ति का अर्थ बताना आपको। आंधी आवे बेट गवावे लोकोक्ति अर्थ में वो कौन सा होने वाला है? ऑप्शन नंबर एक संकट में मुंह फेरना। ऑप्शन बी है विपरीत परिस्थितियों में उपयुक्त समय आने पर इंतजार करना। ऑप्शन सी है विपत्ति के टकराने का हौसला रखना। ऑप्शन डी है आंधी में आंधी के बाद पानी बरसने का इंतजार करना। इसमें आपको राइट आंसर बताना है कि राइट आंसर कौन सा होने वाला है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है त्रिशंकु होना का उपयुक्त अर्थ कौन सा है? त्रिशंकु, ऑप्शन ए चारों ओर से ध्यान होना, ऑप्शन बी है किसी अन्य का नहीं रहना, ऑप्शन सी है तीन तरफ का ध्यान, ऑप्शन डी केवल ऊपर देखना। इसमें आपको राइट आंसर बताना है त्रिशंकु, त्रिशंकु का क्या अर्थ होता है? तो त्रिशंकु का कौन सा अर्थ होता है? किसी अन्य का नहीं रहना। ठीक है, आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है गूंगे का गुड़ मुहावरे का अर्थ के लिए सही क्रमांक कौन सा है? गूंगे का गुड़ यानी गूंगे व्यक्ति का गुड़, यानी किसी गूंगे को गुड़ दे दें तो वो किस प्रकार अपना अनुभव पेश करेगा। इसमें आपको बताना है कि यह असंभव काम है या कीमती वस्तु या दुर्लभ वस्तु या अवर्णनीय वस्तु। इसमें आपको राइट आंसर बताना है, इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अवर्णनीय वस्तु। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन, अचानक घबरा जाना अर्थ के लिए मुहावरा कौन सा है? अचानक घबरा जाना, इसका आपको अर्थ बताना है। हथियार डालना, ऑप्शन बी है हाथ पांव मारना, ऑप्शन सी है हाथों के तोते उड़ाना, ऑप्शन डी है हक्का बक्का रह जाना। इसका आपको राइट आंसर बताना है, इसे राइट आंसर कौन सा होने वाला है? और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हाथों के तोते उड़ाना। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से किस विकल्प में वाक प्लस वाक धन ईस में संधि है? इसमें आपको राइट आंसर बताना है कि ऐसा कौन सा शब्द है जो वाक धन संधि है, उसको अलग अलग वर्ड के अंदर तोड़ कर आपको एक शब्द बनाना है। तो इसमें वाक में कौन किस प्रकार की संधि है वो राइट है? वाकिस, option B, option C, option D. इसमें आपको राइट आंसर बताना है कि वाकिस का कौन सा अर्थ है वो सही है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वागिस। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। निम्न में से किस विकल्प में विसर्ग संधि नहीं है? आपको बताना है कि कौन सा ऐसा विकल्प है जिसमें विसर्ग संधि नहीं है।
मानयोग, राजगुण, ऑप्शन डी है नीरव, निशाणात। इसमें आपको राइट आंसर बताना राइट आंसर कौन सा होने वाला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी निष्णात। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है धनुष टंकार में कौन सी संधि है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड है जो संधि से पूछा जाता है, कई बार पूछा गया धनुष टंकार। ये धनुष टंकार शब्द आगे भी देखने को मिल सकता है। तो इसमें आपको बतानी है संधि कौन सी है, विसर्ग संधि, व्यंजन संधि, दीर्घ संधि या यण संधि। इसमें राइट आंसर कौन सा होने वाला है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी विसर्ग संधि है धनुष टंकार के अंदर। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है रत्नाकार गर्जन करता है, मलयानिल बहता है, रेखांकित पदों का कौन सा समास है? आपको बताना है कि इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? इसका राइट आंसर होने वाला ऑप्शन नंबर बी प्रवीर्य समास है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्पुरुष समास का उदाहरण नहीं है? आपको पूछा गया है ऐसा कौन सा शब्द है जो तत्पुरुष शब्द का उदाहरण नहीं है? लताचित, सुधातुर, लोकप्रिय, कोने कोने। इसमें आपको राइट आंसर बताना है इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है? तो इसका right answer option number D यानी कोने कोने। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्पुरुष समास का उदाहरण नहीं है? आपको बताना है ऐसा कौन सा शब्द है जो तत्पुरुष समास का उदाहरण नहीं है? वर्णातीत या हथकरघा, इसमें है कानाफूसी, विश्वासपूर्वक। इसमें आपको राइट आंसर बताना है इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी विश्वासपूर्वक तत्पुरुष समास का उदाहरण नहीं है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है आध्यात्मिक शब्द का पूर्ण विश्लेषण है। आपको बताना है जो आध्यात्मिक शब्द दिया गया है इसको आपको संधि विच्छेद करके बताना है कि ये किस प्रकार से पूरा एकदम शब्दों को तोड़ तोड़ कर बनाया गया है। तो अध्याय प्लस एक, अधिधन आध्यात्मिक, अधिधन आत्मधन एक, आधन दयाधन एक। इसमें आपको राइट आंसर बताना है इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है इनमें से किस शब्द में इन प्रत्यय नहीं है? आपको बताना है ऐसा कौन सा शब्द है जिसमें इन प्रत्यय नहीं है। प्राचीन, ऑप्शन बी है समाचीन, कुलीन और विलीन। इसमें आपको राइट आंसर बताना है इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी समीचीन। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है निम्न में से निस उपसर्ग का सटीक अर्थ कौन सा होने वाला है? निस उपसर्ग का अर्थ क्या होता है हिंदी में? ऑप्शन ए रहित, ऑप्शन बी पीछे, ऑप्शन सी बुरा, ऑप्शन डी उल्टा। इसमें आपको राइट आंसर बताना है इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, निस का अर्थ होता है रहित यानी उसके साथ कुछ भी नहीं हो। बुरा विपरीत अर्थ उपयुक्त उपसर्ग में कौन सा है? आपको बताना है कि बुरा और विपरीत में अर्थयुक्त उपसर्ग कौन सा है, अप, परा, आ या नी। इसमें आपको राइट आंसर बताना है, इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी अप है जो बुरा का विपरीत अर्थयुक्त उपसर्ग है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, जो सबके मन में मन की जानता उसे क्या कहते हैं? जो सबकी मन की जानता उसे क्या कहते हैं? सर्वज्ञ, अल्पज्ञ, अगोचर या अंतर्यामी। इसमें आपको राइट आंसर बताना है, इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो सबकी मन के जानता वो क्या कहलाता है? अंतर्यामी कहलाता है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन, जो कार्य अवश्य होने वाला हो उसके लिए उपयुक्त शब्द कौन सा है? जो कार्य अवश्य होने वाला हो उसके लिए कौन सा शब्द है वो उपयुक्त है? अनिवार्य, ऐच्छिक या अवश्यंभावी या अल्पकालिक। इसमें आपको राइट आंसर बताना है, इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दोस्तों सी, यानी आवश्यक भावी शब्द है। आज का अंतिम और लास्ट क्वेश्चन, खाद्य सामग्री को यात्रा के समय रास्ते में उपभोग के लिए दी जाती है, वाक्यांश के लिए एक शब्द कौन सा है? इसमें आपको राइट आंसर बताना है, इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, उपभोग, परंपरागत, पाते या प्रेम्य। इसका राइट आंसर कौन सा होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पाते। ठीक है दोस्तों, तो अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है जो जल्दी से ज्वाइन कर लें, और वहाँ पर हम आपको इसी क्लास की पीडीएफ लेके आएंगे। ठीक है दोस्तों, और आप उस पीडीएफ को ध्यान से पढ़ें। और ये क्वेश्चन दोस्तों मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, ये क्वेश्चन निश्चित ही आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, बाद में पछतावे के अलावा कुछ नहीं बचने वाला है। आप इतनी यूट्यूब पर क्लासें देखते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर आप इस क्लास को देखते हो तो निश्चित ही आपके ये हिंदी के तीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, उनमें से दस या पंद्रह क्वेश्चन आपके रोजाना के क्लियर हो रहे हैं। ठीक है दोस्तों, पूरे पूरे चांस है आने के और बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चन है। तो आज को कैसी लगी हमारी क्लास? अगर आपको ऐसी ही हिंदी की क्लास चाहिए तो हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं आज के लिए अगले सेक्शन के लिए। ठीक है दोस्तों, all the best, thank you, जय हिंद, जय भारत।